एंटीलिया बॉंब स्केर केस मंसुख हिरेन मर्डर केस में सचिन वाजे को लेकर NIA ने काफे खुलासे किये हैं और इंवेस्टिगेशन बहुत आगे बढ़ चुकी है इस पूरे मामले में सचिन वाजे के साथ एक मिस्ट्री विमन का भी जिक्र हो रहा था और अब वो मिस्ट्री विमन जो है NIA के हथे चड़ चुकी है सबसे बड़ी बात ये मिस्ट्री विमन भागने की कोशिश कर रही थी इसको एरपोर्ट से NIA की टीम ने डिटेन किया है ये वही औरत है जो सचिन वाजे के साथ मुंबई के नरीमन पॉइंट के ट्राइडिन्ट होटल में नजर आई थी आपको बता दे की मुंबई के नरीमन पॉइंट के ट्राइडिन्ट होटल का कमरा नंबर 1964 जो है वो एक बिजनसमेन ने 100 दिन के लिए 12 लाख रुपए दे कर बुक कर आया था इस कमरे को फरजी नाम से बुक करवाया गया था सुशंत सदाशिव खामकर करके एक शक्स है जिसके नाम पर ये कमरा बुक कर आया गया था 16 से 20 तारिक तक सचिनवाजे इसी कमरे में रहा था यहाँ पर सचिनवाजे के साथ एक मिस्ट्री विमिन पॉट होई थी जिसको CCTV कैमरा में NIA ने स्पॉट किया इस दोरान सचिनवाजे के हाथ में कुछ सूट केसिस भी थे और इनके पास में एक मनी काउंटिंग मशीन भी थी कहा जा रहा है कि इन सूट केसिस में बहुत सारा पैसा था NIA ने ये भी बताया है कि जिस बिजनसमैन ने ये कमरा बुक करवाया है उसने ये कमरा डिरेक्टली नहीं बलकि एक ट्रैवल एजिंसी के त्रूप बुक करवाया था इसके अलावा सचिनवाजे इस कमरे में रहकर उसी बिजनसमैन का कोई मामला था जिसको सॉट आउट कर रहा था और जहां तक बात है इस मिस्ट्री विमिन की तो कहा जाता है कि ये मिस्ट्री विमिन सचिनवाजे के काले कारनामों का हिसाब रखती थी उसकी ब्लैक मनी को वाइट में कनवर्ट करने का काम करती थी इस महिला का नाम है मीना जॉर्ज मीना जॉर्ज मुंबई के मीरा रोड पर रहती थी NIA ने मीना जॉर्ज के घर की तलाशी ली तो पता चला कि किसी पियुश गर्ग के नाम पर ये फ्लाट है पियुश गर्ग से भी NIA ने पूछताच की इसके अलावा मीना जॉर्ज के घर से कई सारे डॉकुमेंट्स NIA की टीम ने हासिल कर लिये है और अब मीना जॉर्ज से भी पूछताच चल रही है जहां तक बात है सचिनवाजे की सचिनवाजे की कस्टिडी अभी बढ़ा दी गई है NIA ने कोर्ट के सामने कहा कि उन्हें सचिनवाजे से अभी और भी पूछताच करनी है एंटीलिया बॉम्सकेर केस मनसुख हिरेन मर्डर केस में सचिनवाजे अक्यूज है सचिनवाजे को 4 मार्च को उसी जगह पर स्पोर्ट किया गया था जहां से मनसुख हिरेन गायब हुए थे लेकिन इधर सचिनवाजे के जो वकील है वो हर कोशिश कर रहे है सचिनवाजे को NIA की गिरफ से छुड़वाने के लिए और उन्हें बेल दिलवाने के लिए यही कारण है कि अब सचिनवाजे के वकील ने कहा है कि सचिनवाजे को heart problem है उनके दिल में 90% blockages है जिसका रण उनका treatment होना बहुत जरूरी है जो कि एंजियोग्राफी के थुरू ही हो सकता है कौट ने सचिनवाजे के वकील को supporting documents और health reports जो है submit करने को कहा है वही NIA ने कहा है कि ये सारी जूठी बाते हैं सिर्फ और सर्फ सचिनवाजे को बचाने के लिए ये हतकंडे अपनाए जा रहे हैं इधर NIA ने सचिनवाजे का एक और ऐसा account पकड़ा है जो कि किसी दूसरे शक्स के साथ joint account था वर्सोवा के bank में ये account था जिसमें सचिनवाजे को जब arrest किया गया था तब 26 लाक रुपए थे लेकिन बीते 18 March को ये सारे रुपए उस account से निकाल दिये गए हैं अब NIA जानना चाती है कि इस account से ये पैसा कहां से आया और किसने निकाला है इसके अलावा इस account के साथ जो locker attached है उसमें कुछ documents हैं जो गायब किये जा सकते हैं और जिससे बहुत ही important तथे मिल सकते हैं इसलिए NIA ने सचिनवाजे की custody को बढ़ाने की डिमान की है जो की court की तरफ से बढ़ा दी गई है Meanwhile आपको बता दे कि NIA ने बैंडरा कुल्ला कॉम्पलेक्स के मीठी रिवर से भी बहुत सारे evidences जब्त किये हैं जिसमें CCTV DVRs थे, laptop से, hard drive से, CPU थे NIA का कहना है कि सचिनवाजे ने इन सारे evidences को मीठी रिवर पर dump के लेकिन इस बात को भी सचिनवाजे के वकील ने नका रहा है उन्होंने कहा है कि ये सब जूटा ड्रामा है, NIA ने खुद ये सारी चीजे मीठी रिवर में डाली है और फिर उन्हें निकलवा कर ये प्रूफ करने की कोशश की है कि ये सब सचिनवाजे ने किया है इसके अलावा उनके वकील ने कहा है कि मीठी रिवर एक पब्लिक प्लेस है, यहां पर कोई भी आकर कुछ भी फैंक कर जा सकता है, इसका इलजाम सचिन वाज़े पर लगाना गलत है